साथियों आप से ही का स्वागत करता हूँ अपने MRS study परिवार में तो दियर आज की इस तरह वीडियो में मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ बिहार कंबाइन इंट्रेंस कंपर्टेटिव एक्जामनेशन बोर्ड के तरफ से जो अपडेट दिया गया है उसके बारे में जै स्वारूब का 12 सब्टमबर से स्टार्ट हुरता बारे में जैस से उन लोगों का कॉंसलिंग कराया गया और गानेशन बोर्डे कोंसलिंग उसका रिपॉर्ट आप लोगों के साथ मैं सेयर कर रहा हूँ ताकि जो अगले दीन counseling में participate कर रहे हैं उन लोगों को एक idea roughly मिल जाए कि इतना seat अभी भी खाली है ताकि हम इस branch को ले सके उनको एक idea मिल सके प्लस ये भी idea मिल सके कि अगर हमको first round में college नहीं मिलता है या कई सारे लोगों को percentage to percentage marks conversion में जो है दिखते आई हैं तो उनको second round में मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा क्या उनको मन चाहा ब्रांच मिलेगा कि नहीं मिलेगा इन चीजों से related जिनका भी doubts आता है वह लोग हमारी इस वीडियो को बेसबरी से इंतिजार करते हैं तो जो लोग भी इंतिजार कर रहे हैं उन लोगों के लिए यह मैं बताने वाला हूं तो आज आपका सत्रह सप्तंबर है और आज विसकर्मा पूजा भी था तो उमीद करते हैं कि जो लोग हिंदु धर्म से relate करते होंगे वह बेसिकली वे लोग जो है विसकर्मा पूजा अपना मनाये होंगे अच्छे से मनाये हो सिंप्ली आप जिस वी चीजों का यूज करते हैं जो कि आपके वह बेनफिट देता है और विसले उसका ख्याल आपको अच्छे से रखना होगा जैसे आपका मौईल लैप्टॉप एक स्टुडेंट के लिए ही तो होता है एक साइकल अगर है तो साइकल तो इन सभी को प्य यूज के लिए ही लिया है तो आपको तो यूज करना है बट प्यार से अपना समझ के चलाइए जैसे आप खुद रास्ते पे चलते हैं तो हर चीज से बच के चलते हैं वैसे ही जब आप साइकल चलाते हो या बाइक चलाते हो आपके पास जो भी है साइकल हो बाइक हो हो सक पूजा अच्छे से करें क्योंकि इसे आपको मन की सांती मिलती है और कुछ नहीं पूजा करने से ज़्यादा कुछ बेनिफिट नहीं है बस एक संतावना मन को मिल जाता है मैंने पूजा किया है अब मेरा दिन अच्छा रहेगा अच्छा हो ना हो उसे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है लेकिन मन को एक सांती मिल जाता है कि नहीं मैंने पूजा किया है मेरे को अच्छा ही मिलेगा तो उमीद करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे और आपके फैमिली में सभी लोग अच्छे होंगे मैं सभी के लिए दुआ करूंगा कि सभी लोग अच्छे हो और आज कितने लोगों ने अडिशन करवाया और कौन-कौन से ब्रांचेज में कितना सीटिय बची है उसके बारे में हम लोग चलिए डिसकस करते हैं तो यहां पर आपका जो है वैकने सी रिपोर्ट आफ्टर कौनसलिंग जो की आज कौनसलिंग हुआ उसके बाद तो यहां पर बात किया जाए जिसमें A.C. category में भी seat है, आपका E.V.C. में भी है और कुछ general में भी seat है यहाँ बच्ची हुई है उसके बाद civil में structural engineering में एक seat आपका खाली है जो कि general का है उसके बाद यहाँ पे electronics का आपका अच्छा खासा seat है जो कि अभी 83 seat खाली है उसके बाद computer science में आपका बात किया जाए तो 15 seat खाली है category wise उसके बाद electrical में आपका जो है एकी seat है आपका खाली है कुछ category में seat है कुछ category में seat है मिल्कुल भी खतम हो गया है यहाँ पे देख सकते हो उसके बाद female candidate के लिए बात किया जाए जो कि girls के लिए particularly reserve किया गया है तो उसमें भी आप अपना branch wise देख सकते हो जैसे mechanical मे जो है 34 seat है का civil में जो है 2 seat है electronics में जो है 40 seat है computer science में 12 seat है electrical में जो है बाई seat है इस तरीके से overall अगर total seat अगर बात किया जाए तो 263 seat खाली है कल जो है 318 या पंद्रा के आसपा seat खाली था आज 268 यानि लगबग अगर बात किया जाए तो 70 से 75 candidate ने जो है यहाँ पे addition करवाए है तो यह आपके लिए एक opportunity है आपके पास अच्छा खासा भी seat है तो जो लोगों का ही counseling 18 सेप्तमबर को है उनके लिए यह opportunity है क कि वह अपने category के हिसाफ से जो branch हो लेना चाहते हैं वो सायद उनको मिल जाए हना क्योंकि देखिए अब वहाँ पे counseling जो है row wise होता है और row wise कैसे रहता है तो row wise percentage के हिसाफ से आपको वह schedule दिया गया तो row wise आपका counseling में अगर आपका पहला दूसरा तीसरा रो में रहेगा तो definitely आपका counseling में आपको जो college चाहिए और जिनका last में रहेगा हो सकता है कि ना भी मिले तो यह just depend on the counseling और जो भी branch आप लेना चाहते हो ब्रांच में सीटे हैं आपके category में की नहीं है यह भी depend करता है कौन सा college आप लेना चाहते हो इस तमाम points के उपर जो है depend करता है बाकी से related जो भी updates हैं आप लोगों के साथ share किया जाएगा मिलते हैं नई वीडियो में नई update के सा था था था, thank you